सदर्थाना शेत्र के चीतों का बारिया निवासी पचास बर्षी किशान की संदिग्द परिसिती में मौत हो गई घटना की जानकारी सुबेच चाय देने के लिए गए भाई को लगी जिसके बाद उसने परिजनों को सूष्णा दी साथ ही पुलिस को भी घटना की सूष्णा दी सूचना के बाद उक सदताना पुलिस ने मोगे पर पहुच कर मोका मुआना किया पुलिस ने शव को कबजे में लेकर शव को राज़की अम्रत को रस्पताल की मोचरी में रखवा दिया पारिजनों की योड़ से दी गई रिपोर्ट की आधार पर शव का पोस्मार्टम कराने की बाद शव अंतिम संसकार हितू पर जनों के सुपुल दिखर दिया जानकरी कनुसा चीतों का बाड़िया निवासी पचास वर्षे किसांच पुना चीता पुत्र लासिंग सोंबार रात कुरो जाना की तरह नदी के पास इसे तपने खेट पर रखवाली करने के लिए गया था आवाज दी पर पुना ने कोई हरकत नहीं की तो उसके बैटे अनवर को शंका हुई और उसने अपने परिजनों को पुना के मुरत तवस्था में पड़े होने की जानकारी दी जानकारी मिलते ही परिवार के अन्य सदस से भी घटना इस्था पर पहुचे इसके बाद पुलिस को घटना की जानकारी दी जिसके बाद सुदर्धाना के दिवान मोहन सिंग विश्णोई माय दल्बल मोकी पर पूचे तागटना इस्तल का मोका मुआयना कर शव को कबजे में लेकर शव को राचकी अमरत को रस्पताल की मौचरी में रखवा दिया इसके बाद परिजनों की ओर से दी गई रिपोर्ट के आधार पर शव का पोस्त मार्टम कराने के बाद शव को अंतिम संस्कार हेतु परिजनों को सौप दिया परिजनों ने किसी भी तरे की शक्त शुभा जाहिर नहीं की है पुलिस ने मामला दर्ज कर जाज शुरू कर दी है उठेनी तो रात की उसकी अक्षमात मरती होगी है मोके पर पूंचें मोके से लास को पी यह पीमार के लिए वस्पिर लेका है इसका पीमार कारवाई जारी है पीमार करवा के और बोडी परिजनों को सुप्रट की जाएगी मेरा अज वी तू मेरा कल वी तू हर मुश्किल दा हल वी तू गुरू नानक जैनती के शुप अफसरक पर पीपीएस पेराटाइज गार्डन अजमेर रोड वे पीपीएस ओटर उदेपू रोड ब्यावर के गुपेंदर पाल सी वे हर्जित सिंग सलुजा और मनी भाई के और से आप सभी को गुरू नानक जैनती की हर्जित शुप काम ना वे पताई